आज हम जानेंगे कि पुलिस किसी को हथकड़ी लगा सकती है या नहीं। तो दोस्तों, पुलिस किसी को हथकड़ी नहीं लगा सकती है। हथकड़ी लगाना बार्ड है, बैंड है। सुप्रीम कोर्ट ने इसे निषिद्ध किया है एक रिनाउंड केस में, जिसका नाम है सुनील बत्रा वर्सेस दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन, जहां सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट किया है कि गिरफ्तारी के समय हथकड़ी नहीं लगा सकते हैं। किसी भी व्यक्ति को अगर पुलिस गिरफ्तार कर रही है तो उसे हथकड़ी नहीं लगा सकती है। यह असंवैधानिक है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। यह हमारे मूल अधिकारों का हनन है, जिसमें कि article 21 व article 22 आता है। Article 22 protection against arrest and detention in certain cases, मनमाने ढंग से गिरफ्तारी का विरोध करता है। Article 21 right to life and personal liberty, प्राण व देह का अधिकार की बात करता है। ऐसे सुप्रीम कोर्ट ने कई केसेस में बार बार बोला है कि हथकड़ी लगाना असंवैधानिक है, पुलिस किसी को भी हथकड़ी नहीं लगा सकती है। तो हम देखते हैं कि पुलिस हथकड़ी किस केसेस में लगा सकती है और सुप्रीम कोर्ट ने इसके बारे में क्या बोला है और कौन-कौन से ऐसे केसेस हैं जो इसमें इंपॉर्टेंट हैं। Sunil Batra versus Delhi administration 1978, Delhi judicial service association Tis Hazari court Delhi versus state of Gujarat 1991, Anjani Kumar Sinha versus state of Bihar 1992, Anjani Kumar Sinha versus state of Bihar 1992। The court emphasizes that police did not enjoy any unrestricted or unlimited power to handcuff an arrested person. Police किसी भी व्यक्ति को बिना रोक टोक या असीमित शक्तियों का प्रयोग कर हथकड़ी नहीं लगा सकती है। From custody or disturbance of peace by violence, the police may put the prisoner under handcuff. Supreme court ने स्पष्ट किया है कि यदि परिस्थितियां ऐसी हैं जिसमें उसका आचरण, उसका बर्ताव या उसका चरित्र ऐसा है कि वह भाग सकता है या लोक शांति को भंग कर सकता है या हिंसा कर सकता है, तो पुलिस उस व्यक्ति को हथकड़ी लगा सकती है। If a person is handcuffed without there being any justification, it would be violate the prisoner's fundamental right. Supreme court कहता है कि बिना किसी कारण के किसी व्यक्ति को हथकड़ी लगाई जाती है तो यह उसके मूल अधिकारों का हनन होगा। article 21 और article 22 का ये उल्लंघन माना जाएगा। अपने राइट को जानें ताकि आप दूसरे के राइट्स का सम्मान कर सकें और अपने राइट्स का संरक्षण कर सकें।